Hello and welcome to the knowledge source. So आज के सेशन में हम जानने की कोशिश करेंगे सेंट्रल गवर्नमेंट ने 10 NGO पे रिस्ट्रिक्शंस लगा दी हैं और ये जो 10 NGOs हैं डिफरेंट सेक्टर्स में ये काम करते थे या फिर डिफरेंट डायमेंशंस में ये वर्क करते थे, जिसमें कि right from the rights to the child और climate change ऐसे सेंसिटिव एरियाज़ में भी ये काम करते थे। तो इस सेशन में हम जानने की कोशिश करेंगे कि कौन से ऐसे रीजन्स थे जिनके चलते जो NGO ऐसे सेंसिटिव वर्क्स में या डायमेंशंस में वर्क करते थे, इसके बावजूद इन पर रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए हैं। और इसके साथ साथ हम थोड़ा FCRA के बारे में डिटेल्स में जानेंगे कि FCRA कैसे वर्क करता है NGO के रिगार्डिंग। अगर देखें हम उस एंगल से देखेंगे कि NGO को ये किस तरीके से, अगर देखें जो भी उनकी जो मैनिपुलेटिव आइडियाज़ हैं या जिस तरीके से वो वर्क करते हैं उनको कैसे रिस्ट्रिक्ट करता है। तो इस सेशन में हम सब कुछ देखेंगे। But before starting this session I would like to say you can join through our Telegram channel and the Facebook channel, and don't forget to subscribe our YouTube channel whose link is being given in the description box. So अगर मैं बात करूँ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए हैं 10 इंटरनेशनल, अगर बात करें नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन की, ये मैं आपको याद रखना है कि नेशनल NGOs के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ मैं, ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कि जो इनकी ब्रांचेज हैं या जो ऑफिस है ये डिफरेंट कंट्रीज़ में है, लेकिन इंडिया में ये ऑपरेट करती हैं। और अगर जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि जो सेंसिटिव एरिया जैसे कि चाइल्ड केयर के बारे में या फिर child rights से रिलेटेड, इन्वायरमेंट से रिलेटेड ऐसे सेंसिटिव इश्यूज़ पे ये वर्क कर रहे थे। और इसमें अगर देखें मैनिपुलेटिव वर्क इनके पाया गया और इनके जो rules and regulations government of India ने पुट किया है उसके अगेंस्ट जाके ये वर्क कर रहे थे। और फंडिंग में भी डिफरेंट इनअप्रोप्रिएट चीज़ें देखी गई, जिसके चलते कि यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अल्टीमेटली इन पे बैन लगा दिया है। अगर बात करूँ मैं यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट ने सेवरल, अगर बात करूँ पहले भी इस तरीके से डिसीजंस लिए गए थे, जिसमें कि अगर बात करूँ इन 10 इंटरनेशनल NGOs को, तो इनको Prior Reference Category list में रखा गया है और जिसके चलते जो भी फंडिंग इश्यूज हैं इनके ऊपर कर्व्स होंगी और जब तक कि इनकी पूरी ऑडिटिंग नहीं हो जाती है ये किसी तरीके के फंड्स एलोकेशंस इनको नहीं मिल पाएंगे और ना ही अगर देखें गवर्नमेंट, अगर देखें ये इंडिया में ये ऑपरेट कर पाएंगे फुली फंक्शनली। अगर बात करूँ तो मैं अगर हम देखें यहाँ पे जो FCRA के वॉच लिस्ट है, जहाँ पे आपको मालूम होगा कि 1 जुलाई को भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस तरीके के डिसीजंस लिए गए थे, जिसमें कि मेजर जो अगर देखें हम जो इंपॉर्टेंट NGO जैसे कि यहाँ पे children's investment fund foundation, Lectum fund, Mindero, या फिर मैं बात करूँ स्टारडस्ट, वर्क फ्री फाउंडेशन, तो ऐसे NGOs के ये सारे नाम लिखे गए हैं जहाँ पे इनके ऊपर भी रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। और इनमें भी बहुत सारे लूपहोल्स या इनके फंक्शनिंग में ऐसे इनअप्रोप्रिएट चीज़ें पाई गई थी, जिसके बाद यहाँ पे इनकी जो अगर बात करूँ इनको एक वॉच लिस्ट में डाल दिया गया है।
और ये जो अगर इनके ये वॉच लिस्ट में जब ये इनको Prior Reference Category के वॉच लिस्ट में अगर रखा जाता है तो इनके ऊपर बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस इम्पोज होते जाते हैं ऑटोमेटिकली, जिससे कि कोई भी रेमिटेंसेज जो है NGOs को नहीं मिल पाएंगी, या फिर जो एसोसिएशन से वर्क कर रहे हैं इंडिया में, और जो भी इनको फंडिंग्स मिलेंगी सबसे पहले मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के पास जाएंगी और उनके द्वारा अप्रूवल के बाद ही ये जो NGOs के लिए डेडिकेटेड फंड जो प्रोवाइड किया गया है उनको ये क्रेडिटेड होगा उनके अकाउंट में। इसके बाद यहाँ पे देखें, इसके अलावा अगर देखें टोटल यहाँ पे अगर देखें अराउंड 80 के अराउंड जो टोटल नंबर ऑफ ऐसे जो अगर NGOs हैं जिनके ऊपर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अगर पूरी तरीके से इस तरीके रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए हैं। और इसमें अगर हम देखें FCRA का रोल, जो कि FCRA एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है in terms of curbing those activities which is considered to be the anti-national and the illegal activities। और इसके चलते ही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने FCRA के नॉर्म्स को जो टाइटेंड भी किया है, आपको मालूम होगा इन अक्टूबर 2022, जिसमें कि डिफरेंट रूल्स एंड रेगुलेशंस को इसमें अमेंड करके इसको और भी ज़्यादा इसको हायर स्ट्रेंथन बनाया गया है। इसमें अगर हम देखें FCRA की अगर टाइमलाइन आप देखें तो 1976 में फर्स्ट टाइम ये इंट्रोड्यूस्ड हुआ था the concept of FCRA। और उस समय ये माना जाता था कि जो ओरिजिनली जो एरिया था इमरजेंसी के टाइम में जहाँ पे कि फॉरेन इन्फ्लुएंस जो किसी न तरीके से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के वर्किंग पैटर्न में इंटरफेयर कर रहे थे, डिफरेंट फंडिंग्स प्रोवाइड कर रहे थे, तो 1976 के समय जो इमरजेंसी लगा था उस समय जो इनकी इंट्रूजन कहीं ना कहीं अगर बात करें जो फॉरेन अफेयर्स या इंडिया के अफेयर में डिफरेंट कंट्रीज़ के द्वारा हो रही थी, उसको रोकने के लिए ये FCRA का रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाया गया था। और इसमें जो भी सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक या रिलीजियस डिसीजंस जो हैं वो गवर्नमेंट खुद ले सके और बाहर के लोगों को इसमें कोई भी इंटरफेरेंस का हक ना दिया जाए, इसका एक मेजर मकसद था। इसके बाद अगर हम देखें नॉन प्रॉफिट्स जो कि है इसमें फ्रीली रिसीव कर सकते हैं फॉरेन डोनेशंस, और यहाँ पे जो रिपोर्टिंग है ऑल्दो यहाँ पे एक प्रॉपर ऑडिटिंग करके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को प्रोवाइड करनी होती है। इसमें 2020 का जब 1984 में जैसे पहले मैंने आपको बताया कि जो नॉन प्रॉफिट्स जो है वो रजिस्टर्ड करना पड़ेगा पहले, और जो किस तरीके के फंडिंग्स इनको प्रोवाइड हो रही हैं टाइम टू टाइम ऑडिटिंग करके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को प्रोवाइड करने की जरूरत है। इसके बाद 2010 का समय आता है जहां पे कि 1976 के एक्ट में कुछ रिपीलिंग इसमें होती है, और इसमें जो stricter foreigner contribution regulation act जो है उसमें ये लेके आया जाता है, जिससे कि की चेंजेस इंट्रोड्यूस हुआ कि FCRA registration जो वैलिडिटी कितने दिन तक रहेगी, या परमानेंट कौन कौन से थे उनमें भी चेंजेस किए गए कि कौन कौन से ऐसे NGO जो वो परमानेंट वर्क कर रहे थे। इसके बाद reduce to 5 area subjected to the renewal, यानी कि जो भी परमानेंट की जो टर्मिनोलॉजीज थी उसमें ये रिडक्शन करके ये लाया गया कि हर 5 साल के बाद आपको रिन्यूअल लेना पड़ेगा।
इसके बाद इसमें इंट्रोड्यूस्ड आपको 2010 की उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, 2020 के मैं बता दे रहा हूँ। इसमें जो FCRA amendment bill 2020 जो है इसको लाया गया था अराउंड सितंबर अगस्त में 2020 और अल्टीमेटली ये अक्टूबर में पास हुआ था। इसमें अगर की टर्मिनोलॉजीज अगर चेंजेस देखें यहाँ पे, जैसे कि एक्सेप्टेंस ऑफ ट्रांसफर के ऊपर, यूटिलाइजेशन ऑफ फॉरेन कंट्रीब्यूशन जो कि 2010 में लेके आया गया था, तो ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट चेंजेस इसमें इंट्रोड्यूस्ड किए गए थे। इसमें अगर हम देखें कौन कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट चेंजेस हुए, देखिए सबसे पहले तो पब्लिक सेक्टर एम्प्लॉइज जो हैं, कोई भी पब्लिक सेक्टर वर्क कर रहे हैं, उनको फॉरबिडन कर दिया गया कि वो किसी तरीके से फंड जो है कंट्रीब्यूट नहीं कर सकते हैं, यानी कि गवर्नमेंट जो एजेंसीज में वर्क करते हैं। इसके बाद ट्रांसफर ऑफ फंड्स की मैकेनिज्म्स लाई गई, जिसमें कि अगर FCRA के अंदर कोई भी पर्सन्स अगर देखें हम फंड्स उसको मिल रहा है, इसमें जो ऑर्गेनाइजेशन को वहाँ पे प्रोहिबिट किया गया। इसके बाद quantum of administrative expenses eligible to be funded by the FCRA funds lowered from 50 to 20%, यानी कि पहले जो 50% जो था कि एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस के नाम पे जो आप खर्च करते थे उसको 20% तक लाया गया। तो यहाँ पे एक कहीं ना कहीं आप देख रहे हैं कर्बिंग की फैसिलिटीज, यानी कि कोई भी इलीगल एक्टिविटीज ना हो इसके लिए कर्बिंग किया गया। लेकिन आपको मैं बताऊंगा कि इसके नुकसान भी क्या हो गए। देखिए इसके बाद प्रोवाइडिंग आधार नंबर मैंडेटरी हो गया, क्योंकि यहाँ पे ट्रैकिंग हो सके गवर्नमेंट एजेंसीज के द्वारा। Power to suspend FCRA registration, यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ये रूल्स यहाँ पे पावरफुल बनाया अपने आप को कि अगर कोई मिसयूज आप करते हैं इस फंड्स की, तो इसकी हमारे पास पावर रहेगी कि FCRA के अंदर जो भी आपके रजिस्ट्रेशन है उसको हम कैंसिल कर सकें। इसके बाद रिन्यूअल ऑफ रजिस्ट्रेशन, जैसा आप 2010 में भी ये मैकेनिज्म था कि हर 5 साल के बाद आपको री रजिस्टर करना पड़ेगा, यही नहीं कि आप एक बार टैग ले गए कि NGOs हैं तो आपको हर सालों साल तक आप काम कर सकेंगे। इसके बाद एक डेजिग्नेटेड FCRA account, यानी कि बाहर से जो फंड्स आ रहे हैं उसके लिए एक फंड आपको मैंडेटरीली क्रिएट करना होगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में। इसके बाद voluntary surrendering of the FCRA certificate, तो यहाँ पे अगर आप चाहें, कोई भी अगर NGO चाहे तो यहाँ पे आप वॉलंटरी तरीके से अपना FCRA का जो सर्टिफिकेट है उसको हैंड ओवर कर सकता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को। तो ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट इसमें अमेंडमेंट करके ये जो एक्ट्स जो है इसको अल्टीमेटली लाया गया है। ठीक है, अभी हम देखते हैं कि इसके साथ साथ NGOs बहुत ही डिफरेंट सेक्टर्स में वर्क करती है। अगर बात करें डेवलपमेंटल एरियाज में, ट्रेनिंग कैपेसिटीज एरियाज में, पॉलिसीज एंड प्रोग्राम्स में, रिसर्च में, तो ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट आप एरियाज देखें जहां पे NGOs work कर सकती हैं या करती हैं। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अगर या फिर इंडियन स्पेसिफिक टेरिटोरी के रीजन में देखें तो NGOs कहीं ना कहीं एक इनविजिबल हैंड की तरह वर्क करता है, जहां पे गवर्नमेंट्स पहुंच नहीं पाती हैं, उनकी मशीनरीज नहीं पहुंच पाती हैं और बहुत ही अच्छा काम कर रही हैं। लेकिन अब क्या होता है कि कहीं ना कहीं कुछ ऐसे डिफरेंट अगर NGOs हैं जहाँ पे गवर्नमेंट ने रिस्ट्रिक्शंस लगाए हैं, अल्टीमेटली उनमें बहुत सारे लूपहोल्स पाए गए हैं और illegal activities, anti national activities में वो इंडल्ज हो रहे थे और जो भी पैसे बाहर से आ रहे थे उसको कहीं ना कहीं यूटिलाइज कर रहे थे या फिर डाइवर्ट कर रहे थे इलीगल एक्टिविटीज जो इंडिया में कंट्रीब्यूशन के लिए। तो इसके साथ साथ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बहुत सारे ऐसे रिस्ट्रिक्शंस लगाए, इनके ऊपर लॉज इंपोज किए और अभी जो सिचुएशन ये है कि जो अगर अच्छी भी NGOs work कर रहे हैं उनके ऊपर भी रिस्ट्रिक्शंस इंपोज होंगे। तो कहीं ना कहीं अगर आप देखें कि जैसा मैंने आपको बताया कि 50% जो एडमिनिस्ट्रेटिव जो एरियाज है जहां पे खर्च कर सकते थे NGOs, उनको 20% तक ला दिया गया। तो यहाँ पे क्या होगा कि जो अच्छे NGOs work करने वाले हैं उनके पास अवेलेबिलिटी, क्योंकि ये इम्पोज कैपिंग हो गया, तो वहाँ पे वो पैसे खर्च नहीं कर पाएंगे और जिसके चलते क्या होगा कि अल्टीमेटली बहुत सारे ऐसे हिंड्रेंसेज आएंगे ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में। तो ये कुछ ऐसे FCRA के ये नुकसान भी हैं और बहुत सारे ऐसे स्टेप्स भी लिए गए हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को। इसमें कहीं ना कहीं एक बाइफर्केशन की ज़रूरत है और एक स्ट्रीमलाइनिंग की ज़रूरत है, कौन कौन से NGOs अच्छे वर्क कर रहे हैं उनको ये कैपिंग की बढ़ाने की ज़रूरत है। So I really hope you guys have understood this whole concept about the NGOs and the kind of restrictions imposed by the government of India. So that's it for today. Thank you as always for joining.